नमस्कार मार्केट संभाद में आपका स्वागत है। आप जो नजारा देख रहे हैं कि उत्तर प्रिदेश का जासी महोसा हुए जो आप मार्केट संभाद पर अपडेट देख रहे हैं। और कल रात से सुबह तक बारिस हुई है और मौसम सर धवाओं का है और काफी ठंडी है लेकिन इस ठंडी में धासी वालों का जज़वा आप देख सकते हैं आज मंगलवार है सहर बंद रहता है फिर भी लोग सर धवाओं में मौस और घुमने के लिए कोई कसा नहीं छोड़ है क्योंकि सर धवाओं में ही मज़ा लेने के लिए मौज मस्ती के लिए खाने पीने के लिए लोग बाग निकले हुए हैं और सर्दी में लोगों को बड़ा मज़ा आ रहा है घुमने में मौसों के बाहर करना जा रहा है जैसा कि आप देख रहे हैं हम हर जगा की अपडेट दिखाते रहेंगे आप देखते रहें मार्केट संबाद की रिपोर्ट अगर हमारी रिपोर्ट अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट करें सेयर करें बेल आइकन दबाएं और देखते रहें मार्केट संबाद हम हर जगा की अपडेट दिखाते रहते हैं यह नजारा बड़ा खफ्शूरत है सर्ध हवाओं का घूमने का अलग अंदाज होता है जैसा कि हमने सोचा था कि सर्दी में भीड़बाल नहीं होगी लेकिन सर्दी में भी खूब मज़ा लेने के लिए महुसाओ का लोग निकल रहे हैं और महुसाओ का आनंद उठा रहे हैं अब बाहर भी रस दिखने लगा है और दुकाना यह भी खूब लग चुकी है इस समय यह बच्चों की लाइटें आप देख रहे होंगे तो पसंद करते हैं बच्चे अमेरिकन बुट्टे का आनंद उठाते हुए यह काफी अच्छा नजारा है यह बच्चों के गुबारे आप देख सकते हैं यह 40 रुपे पिलेट में ठोले बटूरे खाईए यह का पिलेट आप देख सकते हैं जो चाय पीने के लिए कप की जरूरत पढ़ती है अच्छे अच्छी दुकाने आई हुई हैं मेले में अब मेला अपने रंग में आता जा रहा है और भीड काफी देखी जा सकती है मार्केट सम्माद अपील करता है लोगों से कि जैसा कि हम आपने सुरक्षा से कोरोना को हराया है अब जो ओमी कुरोन की दस्तक हो चुकी है ओमी कुरोन के नए बरजन आने लगे हैं तो काफी केश मिलते जा रहे हैं तो आप ध्यान रखें मास्क जरूर लगाएं मास्क लगाकर चलें और भीड़वाल से बचें हर ब्यक्ति अपना समय बरबाद नहीं करना चाहता और मेले का पूरा आनंद लेना चाहता है यह बोट्टे आप देख सकते हैं अमेरिकन बोट्टा है 40 रुपे का यह कितना अच्छा नजारा है बोट्टे का आनंद लेते हुए सर्द हवाओं में डबल मजा यह बड़ा अच्छा नजारा है बोट्टे का आनंद लेते हुए यह फुलवारी की दुकान आप देख रहे होंगे यह 10 रुपे की शेल लगी हुई है अब काफी अच्छी अच्छी दुकान है मेले में देखी जा सकती है अंकल भी आएं आंटी भी आएं और मेले का पूरा आनंद लें बच्चों के साथ बच्चों का ही मेला होता है मेले के बाहर का नजा रहा है शक्ता है टाए गल गवार भार ओँ पैसे निया बाहर का लिया रहा है एक बार खाव भार ऊओ पैसे निया बाहर मताई दक लिया हुई है कितना अच्छा अंदाज हैं का बेचने का एक काफी सालों से मटर बेचते आ रहे हैं जाहसी में जब बाहर का नजारा इतना अच्छा है तो माउसों के अंदर का नजारा तो और अच्छा देखेगा आपको काफी भीड़ है यह जो आप भीड़ वाल देख रहे हैं यह चपल यहाँ पर बिक रही है देखते हैं कर दो दो कानों पर संनाटा है और कहीं कहीं काफी भीड़ है यह बाहर की दुकाना है जो आप देख रहे होंगे बारिस का इंतिजाम करते हुगे थीसर रपे में सेल लगा हुगे हैं आप यहां करें साथ सर्दी गिर रही है कि बता तकंदारी नहीं हो रही है सर्दी गिर रही के सर्दी लग रही है अब तो के रहें थी सर्दी गिर रही है कोई बात नहीं उन्हां अधर कूटना होगा किसी को आप क्या कर रहें थी आपकी दुकान आप लोग किराकों में देखर चोरी करने ज्यादा आते सामान कम खरीदें चोरी ज्यादा करतें करने दो उनका भी भला करें भगवान तो अब जेहर के आपकी दुकान आप नहीं रखा पाई तो बस भगवान पर छोड़ दो आप देख सकते हैं बाहर की दुकानों का नजारा है और सन्नाटे में दुकान है जब खलवट्टा चूरी हो गया तुम का करते रहे घराख खड़े दस बारा सो इदर घरागी चला रहा तो दर से जाने कोई उड़ा ले तो इतना बड़ा खलवट्टा रखके कायमें ले गया वह कितने अच्छे-च्छे मंदर आप देख रहे होंगे पूजा करने के लिए काफी अच्छे मंदर हैं भगवान को बिठा लिए और पूजा करिए पुर्णलाब कमाईए मेला इंज्वाई के लिए ही होता है बेटा क्यासा लगा अच्छा लगा अच्छा लगा सर्दी लगी कर नहीं लगी पूलमाजा लिया एक कुलल की चाय है जैसा कि आप देख रहे हैं जी शांटी स्टाल कुलल वाली चाय सर्दी में चाय का बड़ा आनंद आता है पीने में तो आपना भूला मकानम में के खूला है है रहान गडिये परशन मोला है मजनिया खाने में रपोर्ट को जयार भी चाने में मुरेना की साही गजक है और साजियों में गजक का है मुला अच्छा टेस्ट देता है खाने में मार्केट समवाद की रिपोर्ट जहां सी